नमस्ते दोस्तों, तो आज मैं लेकर आ गई हूँ रसमलाई केक की डिज़ाइन और अभी लगातार मेरे पास तीन चार रसमलाई केक के ही ऑर्डर्स थे और मुझे लगता है कि अब जो है मुझे अपने मेन्यू में थोड़े बहुत और जो है न्यू न्यू फ्लेवर्स ऐड करने पड़ेंगे ताकि लोगों को मैं बता सकूँ कि जी हाँ भाई, ये भी फ्लेवर बनता है। तो ये देखिए, बहुत सारे लोगों की क्वेरी होती है कि मैम कितना प्रीमिक्स लेते हैं, कितना केक, कितने साइज़ का केक भी लेते हैं। तो मैंने सोचा कि आज आप लोगों को पूरा वीडियो यहाँ पर शेयर करती हूँ, ठीक है। वैसे अगर आपने मेरी पहले की वीडियो नहीं देखी है ना तो ज़रूर उठा के आप एक बार देख लेना। मैंने इतने डिटेल में बताया है, इतने डिटेल में कि मुझे नहीं लगता कि अभी तक यूट्यूब पे आपको इतने डिटेल में कहीं भी वीडियो मिले, मिलेगी। और अगर आप मेरी बात से सहमत हैं ना तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, मैंने छः इंच का केक टिन लिया है, फिर से आपको मैं दिखा रही हूँ। और एक्चुअली देखिए, आप कहेंगे कि मैम वीडियो बहुत फास्ट है, हमें नहीं समझ में आ रहा है, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा स्लो करके वीडियो देख लीजिएगा ताकि आपको क्लियर हो सके। क्योंकि अगर मैंने जब स्लो कर दिया ना अपनी वीडियो तो वो इतनी ज़्यादा लंबी हो जाएगी कि आप खुद ही जो है बोर हो जाएगी। और किसी एक ने मुझसे पूछा था कि मैम रसमलाई केक की प्रीमिक्स आप कैसे बनाते हैं, तो शायद मैंने एक बार अपने वीडियो में ये चीज़ दिखाया है, आप जाके एक बार सर्च कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो मिल जाती है ना तो बहुत यूज़फुल है। और हाँ, बहुत ही सिंपल तरीका है, जो हम वैनिला प्रीमिक्स बनाते हैं उसी में मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा और जो है अपने शुगर को कम कर देती हूँ, तो जिससे मीठापन जो है हमारा बैलेंस हो जाता है, ठीक है। तो यही एक सीक्रेट है, बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। और इसी तरीके से जो है मैं हमेशा अपने केक को बनाती हूँ, तो मैं हमेशा स्केल का ही यूज़ करती हूँ, मैं कभी भी कप्स का यूज़ नहीं करती। मुझे ऐसा लगता है कि पता नहीं उन्नीस बीस हो सकता है मेजरमेंट में। तो ये देखिए मैं कौन सी क्रीम यूज़ करती हूँ, बहुत सारे लोग पूछते हैं। वैसे तो मैंने कई बार अपनी वीडियो में दिखाया है, हर बार डिटेल में दिखा पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है मेरे लिए, तो इसलिए जो है, क्योंकि कई बार घर के तो काम होते ही हैं, साथ ही साथ हम अपने केक बिजनेस को भी रन करते हैं घर से, तो थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन फिर भी मैं सोचती हूँ कि नहीं, थोड़ा सा तो मैं आपको डिटेल दूँ ताकि आपको भी ये सारी चीज़ें क्लियर हो सकें। तो ये देखिए, जितना मैंने क्रीम लिया है, आ, मैंने उस, मेरे पास क्या था कि थोड़ा सा और क्रीम बचा हुआ था कल का, तो उसी से जो है मैंने यहाँ पर आइसिंग कर ली है। इतने कम क्रीम में रसमलाई केक बन के रेडी नहीं होगा, ये चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। और ये देखिए, मैं यहाँ पर आपको स्टिफनेस दिखा रही हूँ अपने क्रीम की कि कितनी स्टिफ मेरी क्रीम है। बहुत ही बढ़िया क्रीम है, अगर आपको मिलती है ये क्रीम तब ज़रूर इसे खरीदिएगा। और आज जो था मीन्स जिस दिन मैंने इस वीडियो को शूट किया था उस दिन मेरा निर्जला फास्ट था, तो मतलब थोड़ी सी मैं टायर्ड हो चुकी थी घर के सारे काम करके और ये भी केक बना के। वैसे हाफ के जी का बहुत बड़ा केक नहीं होता है और जब कस्टमाइज़ नहीं हो तो बहुत ही इजी हो जाता है। तो ये देखिए, मैं हमेशा जैसे तीन लेयर में कट करती हूँ वैसे ही इसे भी कट करूँगी। और कल की एक वीडियो में किसी ने कमेंट किया था, मैंने उसे हाइड कर दिया है। मतलब इतना बेकार कमेंट कि मैं क्या बोलूँ। अगर आपको वीडियोस नहीं देखनी है तो मत देखिए, लेकिन इस तरीके के कमेंट प्लीज़ आप मत कीजिए। मतलब कई बार ऐसा लगता है जैसे ही मैंने उसको देखा उस कमेंट को, ऐसा लगा कि मतलब क्या है ये, आप तो एक खुद आते हो हमारी वीडियोस देखने, फिर उसके बाद ऐसे बेकार कमेंट्स भी करते हो। लेकिन फिर मुझे ऐसा लगा कि नहीं, ये सारी चीज़ें हमें और ज़्यादा मोटिवेट करती हैं, हमें बिल्कुल भी निराश नहीं होना चाहिए। मैंने उस कमेंट को हाइड कर दिया है, आप लोगों को नहीं दिखेगा, लेकिन वो मेरे लिए लर्निंग है एक कि कुछ भी हो जाए आपको अपना काम करते रहना है। तो ये देखिए, मैं थोड़ा सा यहाँ पर मेज़रमेंट कर कर के ही अपनी क्रीम लगाऊंगी, क्योंकि मैंने जितनी क्रीम व्हिप की थी उतना ही मेरे पास था और थोड़ा सा मेरे पास पाइपिंग बैग में क्रीम बचा हुआ था, तो उसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। और बहुत सारे लोगों की क्वेरी ये होती है कि हम जो क्रीम हमारी होती है व्हिप्ड की हुई कितने दिनों तक यूज़ कर सकते हैं। देखिए, बेकरी में जो है पाँच से छः दिन तक उस क्रीम को यूज़ करते हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि चार दिन तक आप मैक्सिमम मैक्सिमम यूज़ कीजिए फ्रिज में रख के, बाहर नहीं, बाहर आपकी क्रीम बिल्कुल भी ख़राब हो जाएगी। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर पिस्ता और काजू भी डाल दिया है और इसे अच्छे से हम सोक करेंगे रसमलाई के रस से। और रसमलाई एक बार मैंने क्या हुआ कि एक दिन मैंने वीडियो बनाई, मुझे रसमलाई केक का ऑर्डर आया, पहले पाइनएप्पल था, फिर सडन उन्होंने रसमलाई बोला, तो मतलब मैंने घर पे ही सारी रसमलाई बनाई है, लेकिन हाँ उसकी वीडियो मैंने शूट नहीं की है। लेकिन अगर आप कहेंगे तो मैं रसमलाई की रेसिपी भी शेयर करूँगी। मेरा केक का जो ये वीडियो है, मैं सोचती हूँ कि इस पर केक से रिलेटेड, बेकिंग से रिलेटेड ही सारे वीडियोस डालूँ, तो इसलिए कुछ चीज़ें मैं डालना प्रेफर नहीं करती। लेकिन अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं ज़रूर उसको वीडियो बना के आप लोग के साथ शेयर करूँगी। अभी थोड़ा सा नवरात्रि में मेरा बिजी शेड्यूल चल रहा है, तो हो सकता है कि वीडियोस अप डाउन हो, मीन्स कभी लेट हो, कभी स्किप हो जाए। तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब आपने किया है तो अनसब्सक्राइब मत कीजिएगा। मैं नई नई वीडियोस लाती रहूँगी, किसी के बोलने से मैं डीमोटिवेट नहीं होने वाली। आप ये चीज़ समझ लीजिए। तो ये देखिए किस तरीके से मैंने यहाँ पर सोकिंग की है। वो बार बार जो बात है ना, जो उन्होंने कमेंट किया था, वो मेरे दिमाग में अभी तक घूम रहा है, मैं उसे भूल नहीं पाई हूँ। लेकिन हाँ, अ, मुझे लगता है कि उस टॉपिक पे ज़्यादा मुझे नहीं जाना चाहिए। तो ये देखिए मैं अपने केक को क्रम पुट करके ज़्यादा देर नहीं रखूँगी फ्रिज में, इसे तुरंत ही इसके ऊपर फाइनल आइसिंग कर लूँगी। और बहुत सारे लोग पूछते हैं मुझसे कि मैम इसकी प्राइस क्या है। तो देखिए कई बार मैं प्राइस बता देती हूँ और कई बार मैं भूल भी जाती हूँ। कई बार लोगों को लगता है मैम आपने बहुत सस्ता दे दिया, और कई बार लोग बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा महंगा है। तो देखिए ये जो है टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको उसकी प्राइस कितनी रखनी है। जनरली मैंने कई बार बताया है आप लोगों को कि आप प्राइस को कैसे सेट करें, और फिर भी अगर आप कह रहे हैं तो मैं सोच रही हूँ थोड़ा सा इसके ऊपर भी बात कर लेनी चाहिए। और ये देखिए मेरे पास पहले क्रीम जो है बहुत कम थी, तो इसलिए जो है मैं यहाँ पर पाइपिंग बैग से लगा रही हूँ ताकि एक्स्ट्रा मेरी क्रीम कहीं भी ना लगे। और इस जल्दी से कंप्लीट करके मुझे पूजा में भी जाना था, लगभग दो ढाई घंटे की हमारी पूजा होती है, तो इसे कंप्लीट करके मैंने पैक कर दिया था। और मैं कस्टमर को बताना भूल गई थी कि केक रेडी है। मैं हमेशा क्या करती हूँ, जब भी मेरा केक रेडी हो जाता है मैं अपने क्लाइंट को फ़ोटो भेजती हूँ और लिख देती हूँ केक इज़ रेडी। तो इस बार मैं भूल गई थी, तो काफ़ी वो लेट केक लेने आई थी। और ये भी जो है मेरी रेगुलर कस्टमर ही हैं। हाँ, तो मैं क्या कह रही थी कि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि आप प्राइस कैसे सेट करते हैं। तो देखिए जो नॉर्मली हमारा केक होता है उसमें आपको जो है अपना कितना आपने उसमें मेहनत किया है, कितना आपने उसमें एक्स्ट्रा चीज़ें लगाई हैं, उन दोनों को कैलकुलेट करना होगा। और ये चीज़ टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपनी मेहनत का कितना चार्ज करना चाहते हैं। सिंपल सा फंडा है, कई बार मैंने इस चीज़ को बताया है, आप इस तरीके से ही काम कीजिए। आप बहुत ज़्यादा भी नहीं कि हमने च-, इतना ज़्यादा काम कर लिया तो हमें जो है 500-600 एक्स्ट्रा हमें इसकी मेहनत की चाहिए हाफ के जी केक में, ऐसा नहीं होता है। जितना बड़ा केक उतना ज़्यादा मेहनत, ये चीज़ होती है। तो थोड़ा सा आपको जज करना होगा। जैसे आपने आर्टिफिशियल फ्लावर लगाए, मान लीजिए शॉप से मंगा कर ऑनलाइन मंगाया आपने, जैसे भी मंगाया हो, तो अगर आप खुद से भी जाके गए हो तो क्या होता है, आप उसमें अपने पेट्रोल का भी जोड़ेंगे, प्लस फ्लावर का जो रेट है वो भी रखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है मैं अपने प्राइस को सेट करती हूँ। और कभी भी जब भी आपको फ़ोन आता है, कोई क्लाइंट कहता है ये रहा केक और इतने केजी का बनाना है, ये फ्लेवर है, क्या इसका चार्जेस होगा, तो देखिए मैं तुरंत से पहले मैं बता दिया करती थी हाँ हाँ इतने में बन जाएगा, उतने में हो जाएगा, मैं बिना कैलकुलेट किए। लेकिन अभी जो है मैंने ये चीज़ सीख लिया है कि पहले मैं क्या करती हूँ, फ़ोटो देखती हूँ, फ्लेवर देखती हूँ, क्या ये पॉसिबल है नहीं है, जो उनकी डिमांड है, छोटे से केक या बड़े से केक जो भी है, तो वो चीज़ मैं देखती हूँ। उसके बाद मुझे लगता है कि ये हो जाएगा, तब जाके मैं सारी चीज़ें कैलकुलेट करती हूँ कि ये कितने का आएगा, इसको बनाने में कितना टाइम लगेगा, उस हिसाब से जो है मैं अपने प्राइस को सेट करती हूँ। और ये चीज़ आप ज़रूर देख लीजिएगा कि आपने कितना प्रीमिक्स यूज़ किया है और प्रीमिक्स का रेट क्या है जो आपने ख़रीदा है। तो लेकिन मेरी कोश-, कोशिश यही रहती है कि मैं सारी चीज़ें जो है बल्क में ख़रीदूँ तो मुझे काफ़ी सस्ता पड़ जाता है। और ये जो आप केक बेस, केक बॉक्स देख रहे हैं, मैं हमेशा जो है फिफ्टी का पूरा बन बल्क में मंगाती हूँ तो मुझे थोड़ा सा और ज़्यादा सस्ता पड़ जाता है। तो इससे क्या होगा कि आपको और ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है। और ऐसी चीज़ें आप ज़रूर ख़रीदिए बल्क में जो सालों साल ख़राब नहीं होती हैं। तो बस रसमलाई केक है तो मुझे थोड़ा सा रसमलाई तो ऊपर में रखना ही था। और ये जो मैंने पिस्ता और आलमंड कट करके रखे थे उसे भी मैंने यहाँ पर लगा दिया ताकि ये प्रॉपर रसमलाई वाला केक दिखे। तो हमारा केक जो है कंप्लीट हो चुका है और इसकी प्राइस भी आप साइड में देख लीजिएगा जो मैंने लिया था, और आप कितना लेते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में और नई नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए।